हेलो गाईज तो आज हम बनाने वाले करकता हुआ बिजली तो आप लोग देखे होंगे कि जब बारिश परता है तब बिजली करकता है तो क्या आप बिना बारिश के बिजली देखें नहीं लेकिन आज हम अपने लेम में बनाने बाले हैं एक बिजली जो की हम अपने लेम में तयार करेंगे तो आप वीडियो को थोड़ा भी इसकी मत किजिएगा और मैं आप लोग को यह पहले ही बता देना चाहता हूँ कि इस जितना भी समान यूज़ कर रहा हूँ वह बहुत ही खतरनाक है तो आप इसे घर पे करने कोशिश मत कि जिएगा हम इस एक्सप्रिमेंट को पूरा सेप्टी और गाइडलेंज के साथ करते हैं इसलिए आप इसे घर पे करने की कोशिश मत कि जिए चलिए इसके लिए तो करक्ता हुआ बिजली बनाने के लिए हमें जुरत होगी यह सल्फ्यूरिक एसिड और पोटासियम पर मेंगनेट की तो सबसे पहले हम वीकर में इस सल्फ्यूरिक एसिड को निकाल लेते हैं तो इसके लिए हम इससे इसको निकालेंगे तो इसमें है सल्फ्यूरिक एसिड उसके बाद यह जो हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड है इसको हम एक फ्लास्क में रख लेते हैं उसके बाद हमें चाहिए एसिटोन तो देख सकते हैं हमारे पास यह एसिटोन है और इसका रासानी सुत्र होता है CS3 का हॉल्ट वाइस CO और यह जो H2SO4 है इसको हम इसमें मिला देते हैं तो चलिए इसमें हम इसको मिला देते हैं कुछ ऐसी टॉन को ले करके इसमें मिला देते हैं और देख सकते हैं आपकी यह हवा में भी रियक्ट कर रहा है दूवा बना रहा है इसे जो है दूवा निकल रहा है तो इसमें हम डाल दिये हैं उसके बाद अब जो है हमें इसमें कुछ केमिकल डालेंगे जिससे के यह एक करक्ता हुआ बिजली बन जाएगा दिखेए, इसमेना डालते हैं इसको मुह देख सकते हैं यह जो है बिजली की तरह बना चलना है दीकनव में दिख रहा होगा तो चलिए इसको हम लेक्त Subscribe दरिये और पर बन दिखा आपको यह जो स्थिसको हम दर दो में ओनदthemमें आप को चलिए उसाला विरी, विब्धं का इनर्जी करता है, जो कि आग रगता है , तो ये इनส لगली की तरह आवाज लिआता है और देकने में उसी तरह ओ, यहां पर उतने नहे नहें होताम है फिर्वें हमें नहे नहे की यह थे, देखे देख सकने है आप इसनलम की तरह होता है इसमें इसके अंदर अभी हो रहा है और इससे धुमा भी बहुत निकलता है तो चलिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजेगा और हमारे चैनल पर नहीं होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स् जाए महारा